हेलो गुड इवनिंग साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है रवि और आप मेरे साथ कर रहे हैं अपनी MATHS CTET की MATHS PEDAGOGY की क्लासेस। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। पहला क्वेश्चन है, एक अच्छा गणितज्ञ होने के लिए डॉट डॉट जरूरी होता है। आपको बताना है कि एक अच्छा गणितज्ञ होने के लिए क्या जरूरी होता है। पहला ऑप्शन दिया है सवालों के उत्तर देने की तकनीक में निपुणता, दूसरा है अधिकतर सूत्रों को याद करना, तीसरा है बहुत जल्दी सवालों को हल करना, चौथा है सभी अवधारणाओं को समझना, लागू करना और उनमें संबंध बनाना। तो सभी लोगों को इसका आंसर करना है कि एक अच्छा गणितज्ञ होने के लिए क्या ज़रूरी होता है। ऑप्शन देखिए और सभी लोग आंसर कीजिए इसका क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक का आंसर बताइए क्या हो जाएगा। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्या हो जाएगा, सभी अवधारणाओं को समझना, लागू करना और उनमें संबंध बनाना, यही एक अच्छे गणितज्ञ होने के लिए ज़रूरी होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा, इसको आप लोग याद रखेंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगले क्वेश्चन से चलने से पहले आप लोगों को एक बार ये वीडियो सभी के पास में शेयर करना है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ लीजिए। आज कम से कम आपको पचास लोगों को लाइव लेकर आना है, तो आपका टारगेट है ये कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास में शेयर कर दीजिए और पचास लोगों को लेकर के आइए कम से कम, क्योंकि आपके लिए काफ़ी दिनों से हम क्लासें डाल रहे हैं और आज तक आप लोगों से कुछ भी नहीं बोला है। तो आज बोल रहे हैं कि आप लोग कम से कम पचास लोगों को यहाँ पर लेकर आएंगे। तो चलिए क्लास को शेयर कर दीजिए अपने अपने सब ग्रुप के ऊपर। उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन। आज की क्लास आपके लिए काफ़ी बेहतरीन रहने वाली है क्योंकि आपका संपूर्ण रिवीजन होने वाला है। आज की क्लास में जितनी भी क्लासें हमने करवाई है सभी क्लासों से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकाल के आज की क्लास में लाए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पहलू बीजगणित में महत्वपूर्ण नहीं है? आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा पहलू बीजगणित में महत्वपूर्ण नहीं है। पहला ऑप्शन है सामान्यीकरण, दूसरा है मानसिक चित्रण, तीसरा है माप, चौथा है क्रम परिवर्तन। तो बताइए इनमें से कौन सा पहलू बीजगणित में महत्वपूर्ण नहीं है। सभी लोग आंसर कर देंगे इसका एक बार। तीसरा होता है माप, तो बीजगणित में माप का क्या होता है, महत्वपूर्ण पहलू नहीं है। बाकी ये तीनों के तीनों महत्वपूर्ण पहलू हैं, यानी इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बीजगणित का जो है माप करना एक महत्वपूर्ण पहलू नहीं है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, गणित में बेहतर होने के लिए एक व्यक्ति को डॉट डॉट आवश्यकता है। आपको बताना है कि गणित में बेहतर होने के लिए व्यक्ति को किस चीज़ की आवश्यकता होती है। पहला ऑप्शन है गणनाओं में प्रवीणता की, दूसरा है अमूर्त चिंतन और तर्कसंगत विवेचना द्वारा समस्याओं को बनाने और उन्हें सूत्रबद्ध करने की, और तीसरा है सूत्र याद करने की, चौथा है हल को याद करने की। तो बताइए इन चारों में से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन का सभी लोग आंसर कीजिए। गणित में बेहतर होने के लिए एक व्यक्ति को किस चीज़ की आवश्यकता होती है।
जितने साथी लोग नए जुड़ रहे हैं चैनल को Subscribe कर लीजिए। आपके लिए CTET की बहुत सारी क्लासें करवाई जा चुकी हैं। अगर आप नए जुड़ रहे हो तो पीछे जाइए प्लेलिस्ट में और सारी की सारी क्लासों को एक एक करके देख लीजिए। आपके लिए बेहतरीन नंबर की तैयारी हो जाएगी यहीं से। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा? अमूर्त चिंतन और तर्क संगत विवेचना द्वारा समस्याओं को बनाने और उन्हें सूत्रबद्ध करने की ये होती है आवश्यकता। आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, गणित में परियोजनाओं के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? देखते हैं, वे अन्वेषण कौशल को प्रोत्साहित करते हैं। दूसरा है, वे गणित में अंक प्राप्त करना आसान करते हैं। तीसरा है, वे समस्या समाधान कौशल को बढ़ाते हैं। वे अंतर्विषयी अनुबंधों को सिद्ध करते हैं। तो बताइए इसमें कौन सा हो जाएगा? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वे गणित में अंक प्राप्त करना आसान करते हैं। ये इसका आंसर जो है सही नहीं है, बाकी तीनों सही हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, कक्षा तीन के विद्यार्थियों को संख्या पद्धति पढ़ाने का उद्देश्य है। तो सभी लोग आंसर कीजिए कि कक्षा तीन के विद्यार्थियों को संख्या पद्धति पढ़ाने का क्या उद्देश्य हो सकता है। पहला ऑप्शन है चार अंकों वाली संख्या के योग और व्याकलन के कौशल में प्रवीणता प्राप्त करना। दूसरा है बड़ी संख्याओं को पढ़ने के कौशल में प्रवीणता प्राप्त करना। तीसरा ऑप्शन है छः अंकों तक घटाना करना। चौथा है संख्याओं को सैकड़ा, दहाइयों और इकाइयों के समूह के रूप में देखना और स्थानीय मान की सतर्कता को समझना। तो आपको बताना है कक्षा तीन के विद्यार्थियों को संख्या पद्धति पढ़ाने का क्या उद्देश्य है। क्वेश्चन नंबर पाँच का सभी लोग आंसर कीजिए एक बार। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, प्रिया गणितीय प्रश्न करने में निपुण है, उसमें किस प्रकार की बहुबौद्धिकता की अधिकता है? आपको बताना है कि प्रिया जो है गणित के प्रश्न करने में निपुण है तो उसमें कौन सी बहुबौद्धिकता की अधिकता है? पहला है भाषाई बुद्धि, दूसरा है तार्किक बुद्धि, तीसरा है अंतर व्यक्तिक बुद्धि और चौथा है मनोज्ञात्मक बुद्धि। तो बताइए उसके अंदर किस बुद्धि की अधिकता है? क्वेश्चन नंबर छः का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा? उसके अंदर तार्किक बुद्धि की अधिकता है। कैसी है? तार्किक बुद्धि की अधिकता है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सभी लोग एक बार क्लास को शेयर कर देंगे और आप लोगों को आज पचास लोगों को लेकर आना है क्लास में अपने लाइव। पचास लोगों को लेकर आइए एक बार, सभी लोगों के पास में शेयर कर दीजिए इसको।
और जोड़ लीजिए सभी लोग, एक एक लोगों को जोड़ लीजिए और पचास लोगों को लेकर आना है आप लोगों को आज। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, देखते हैं आप लोग कितनी देर में ये संख्या कर पाते हैं पचास की। अगला क्वेश्चन है, बच्चों को, बच्चों में गोलाई की अवधारणा धीरे धीरे विकसित होती है। आपको बताना है कि बच्चों में गोलाई की अवधारणा धीरे धीरे विकसित होती है, क्या हो जाएगा इसमें? इसका पहला ऑप्शन है विशिष्टीकरण, दूसरा है मूर्त से अमूर्त से, मूर्त से अमूर्त से, तीसरा है व्यापीकरण और चौथा है कोई भी नहीं। तो बताइए बच्चों में गोलाई की अवधारणा धीरे धीरे विकसित होती है, इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? सभी लोग आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर सात का। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मूर्त से अमूर्त से जो है बच्चे के अंदर गोलाई की अवधारणा धीरे धीरे विकसित होती है। आगे देखते हैं देखते हैं इनमें से कौन सा कथन सत्य हो जाएगा। पहला ऑप्शन है गणित के विभिन्न शाखाएं जैसे बीजगणित, ज्यामिति एक दूसरे पर निर्भर हैं। दूसरा ऑप्शन है अंक गणित को पढ़े बिना भी समीकरण को पढ़ा जा सकता है। उसके बाद तीसरा है बीजगणित को पढ़े बिना भी त्रिभुजों की समरूपता पढ़ी जा सकती है। और चौथा ऑप्शन है बीजगणित को पढ़े बिना भी सांख्यिकी पढ़ी जा सकती है। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा सही कथन हो जाएगा। क्या नीचे के ये कथन है पढ़े बिना कुछ हो सकता है? कुछ भी नहीं हो सकता, यानी इसमें हो जाएगा सिर्फ ऑप्शन नंबर एक सही है, इसका ए जो है यही सही है, बाकी के सारे गलत हैं। साफ साफ पता चल रहा है कि पढ़े बिना, तो बिना पढ़े कुछ भी संभव नहीं है, तो इसीलिए ये तीनों ही क्या हैं, गलत हो जाएंगे। आगे चलते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन। प्राथमिक स्तर पर गणित का क्या महत्व है? आपको बताना है कि प्राथमिक स्तर पर गणित का महत्व क्या है। पहला ऑप्शन है सांस्कृतिक, दूसरा है सामाजिक, तीसरा है मानसिक और चौथा है धार्मिक। तो आपको बताना है कि प्राथमिक स्तर पर गणित का क्या महत्व है। सभी लोग आंसर कीजिए, प्राथमिक स्तर पर गणित का क्या महत्व है। ज़्यादा नए नए क्वेश्चन पढ़ने से अच्छा है कि जितने क्वेश्चन हम लोगों ने पढ़ लिए हैं उनका एक बार फिर से रिवीजन कर लिया जाए और आपको एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन मिलेंगे, ये बात बिल्कुल तय है। और आप लोग जितने क्वेश्चन हमने करवा दिए सारे के सारे आपको एक बार समझ लिए रट जाने चाहिए और एग्जाम में जाओगे तो आपका कॉन्फिडेंस बहुत ही ऊपर होगा और आपको आप समझ लिए क्वेश्चन देखते ही उसको उड़ा देंगे एक तरीके से तुरंत। तो इसका बताइए क्या हो जाएगा, इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्या हो जाएगा, प्राथमिक स्तर पर गणित का महत्व मानसिक होता है। कैसा होता है? मानसिक महत्व होता है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा एन सी एफ दो हज़ार पाँच के अनुसार प्राथमिक विद्यालयों में गणित पढ़ाने का मुख्य उद्देश्य निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? तो पहला ऑप्शन देखते हैं, नहीं पूछा गया है, नहीं। तो बताइए इनमें क्या हो जाएगा, फिर हम आपको बताते हैं कौन सा ऑप्शन सही है।
तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसमें क्या पूछा गया है कि प्राथमिक स्तर पर क्या कह रहा है, प्राथमिक विद्यालय में, और यहाँ पे है गणित के उच्चतर पढ़ाई की तैयारी करना, यानी यही इसका गलत हो जाएगा। उच्चतर पढ़ाई आप प्राथमिक कक्षाओं में उच्चतर पढ़ाई करवा सकते हो क्या? बिल्कुल नहीं करवा सकते हो। बाकी तीनों सही हैं, जबकि ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल गलत आंसर है, तो इसमें नहीं पूछा गया, यानी इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कह रहा है गणित में प्रतिचित्रण के लिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो आप लोग ऑप्शन देखिए और बताइए क्या हो जाएगा इसमें। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सभी लोग आंसर करेंगे। गणित में प्रतिचित्रण के लिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? पहला ऑप्शन है प्रतिचित्रण स्थानिक चिंतन को बढ़ाता है। दूसरा है प्रतिचित्रण अनुपातिक विवेचन को प्रोत्साहित करता है। तीसरा ऑप्शन है प्रतिचित्रण गणित पाठ्यक्रम का भाग नहीं है। चौथा ऑप्शन है प्रतिचित्रण का गणित के कई विषयों से समाकलन किया जा सकता है। तो आप लोगों को आंसर करना है इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। जिन लोगों ने सी आंसर दिया उनका बिल्कुल सही हो जाएगा। तो यही बिल्कुल सही है, प्रतिचित्रण गणित पाठ्यक्रम का भाग नहीं है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है एक वर्ग किस प्रकार एक समांतर चतुर्भुज है, आपको बताना है। स्पष्ट करना एक वर्ग किस प्रकार एक समांतर चतुर्भुज है, स्पष्ट कीजिए। विद्यार्थियों को उपरोक्त प्रश्न का उत्तर लिखने के लिए कहा गया शिक्षक का उद्देश्य क्या है इसमें आपको यह बताना है कि विद्यार्थियों को लिखने के लिए दिया गया कि एक वर्ग किस प्रकार का समांतर चतुर्भुज है, स्पष्ट करना है इसको। तो आप बताइए कि इस उत्तर को लिखने के लिए जो दिया गया है इसमें शिक्षक का क्या उद्देश्य हो सकता है। पहला ऑप्शन है विद्यार्थियों को मुक्त अंत वाले प्रश्नों से परिचित कराना। दूसरा ऑप्शन है विद्यार्थियों के लेखन कौशल को सुधारना। तीसरा है विद्यार्थियों को चिंतन और मनन का अवसर देना। चौथा ऑप्शन है कक्षा को अधिक अंतःक्रियात्मक या फिर सहभागी बनाना। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बारह का। सभी लोग आंसर कर दीजिए एक बार, और सभी लोग एक बार क्लास को शेयर कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ लीजिए क्लास में। और जितने साथी भाई बहन हमारे नए लोग जुड़ रहे हैं वो लोग चैनल को Subscribe कर लीजिए। अपनी CTET की बेहतरीन तैयारी के लिए चैनल को Subscribe कर लीजिए कि आपको हमारी सारी क्लासें मिल पाएँ और आप उनसे अधिक से अधिक लाभ ले पाएँ। तो इसका बताइए क्या हो जाएगा, इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा? विद्यार्थियों को चिंतन और मनन का अवसर देना। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। आपकी कक्षा में कुछ विद्यार्थी लगातार गणित की परीक्षाओं और परीक्षणों में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पा रहे हैं, एक शिक्षक के रूप में आप क्या करें? पहला ऑप्शन है उनको उच्च उपलब्धि वालों के साथ बैठा देंगे। दूसरा है अच्छा न करने के परिणाम को समझाएंगे।
तीसरा है, अभ्यास के लिए अधिक टेस्ट देंगे। चौथा है, कारणों का निदान करेंगे और उपचार कदम उठाएंगे। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह का आंसर कीजिए एक बार। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कारणों का निदान करेंगे और उपचार कदम उठाएंगे, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एक गणित अध्यापन का कौन सा शैक्षिक या शैक्षणिक तरीका सबसे अच्छा है? तो बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सा एक गणित अध्यापन का शैक्षणिक तरीका सबसे अच्छा है। पहला ऑप्शन है, विद्यार्थियों को उनकी विद्यमान क्षमताओं को विकसित करने के लिए प्रोत्साहित करना। दूसरा है, केवल कमियां देख देखकर उतना ही पढ़ाना। तीसरा है, केवल गैप्स देखकर उन्हें दूर करना। और चौथा है, हर विद्यार्थियों को एक ही तरह से पढ़ाना। तो बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा? विद्यार्थियों को उनकी विद्यमान क्षमताओं को विकसित करने के लिए प्रोत्साहित करना, यही इसका आंसर बिल्कुल सही है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर शिक्षार्थियों को माप का संदर्भ पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? पहला ऑप्शन है, अप्रमाणिक मापों का उपयोग प्रमाणिक मापों के बाद करना चाहिए। दूसरा है, प्रमाणिक मापों का प्रयोग अप्रमाणिक मापों के बाद करना चाहिए। तीसरा है, केवल अप्रमाणिक मापों का उपयोग करना चाहिए। चौथा है, अप्रमाणिक मापों का उपयोग नहीं करना चाहिए। तो बताइए प्राथमिक स्तर पर शिक्षार्थियों को माप का संदर्भ पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य हो जाएगा? तो इसका जो लोग ऑप्शन नंबर ए कर रहे हैं वो हो जाएगा बिल्कुल सही। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, यानी अप्रमाणिक मापों का उपयोग जो है प्रमाणिक मापों के बाद में ही करना चाहिए। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर है। इसको आप लोग याद रखेंगे, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये। देखते हैं अगला क्वेश्चन। एक रचनात्मक कक्षा में शिक्षकों को निम्न में से क्या नहीं करना चाहिए? तो सभी लोग इसका आंसर करेंगे। ऑप्शन देखिए और आंसर कीजिए एक बार सभी लोग। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, विद्यार्थियों को सूत्र रटने के लिए कहना। ये रटने के लिए कहना, रटना, ये सब कैसा है, निगेटिव वर्ड आते हैं, यानी यही गलत है, बाकी तीनों सही है। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आगे देखते हैं, आंकड़ों के विश्लेषण संबंधी विद्यार्थियों की समझ का आकलन करने के लिए सर्वाधिक उचित रूपात्मक कार्य है। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा कि आंकड़ों के विश्लेषण संबंधी विद्यार्थियों की समझ का आकलन करने के लिए सर्वाधिक उचित रूपात्मक कार्य क्या हो जाएगा? पहला है भू निर्वाह या फिर रोल प्ले, दूसरा है वर्ग पहेली, तीसरा है सर्वेक्षण आधारित परियोजना, चौथा ऑप्शन है प्रश्नोत्तरी। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर सत्रह का सभी लोग आंसर करेंगे। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्या हो जाएगा? सर्वेक्षण आधारित परियोजना, इसका बिल्कुल सही आंसर है। जितने साथी लोग हमारे साथ पहले से जुड़े हुए हैं, लगातार हमारे साथ बने हुए हैं और हमारी सारी की सारी क्लासें देख रहे हैं, उनको बता दें कि आप लोगों को गणित में जो भी कुछ आए उसमें चिंता करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको इतने सारे क्वेश्चन हम करवा दे रहे हैं और आगे भी करवाते रहेंगे कि जिस चाहे कैसा भी क्वेश्चन बने आपको यहीं से देखने को मिल जाएगा। और जो लोग नए जुड़ रहे हैं वो लोग एक बार पीछे की क्लासों को ज़रूर देख लीजिएगा अपने CTET की बेहतरीन तैयारी के लिए। अब देखते हैं आगे, किस प्रकार के मूल्यांकन का मुख्य अभिप्राय विद्यार्थियों को फीडबैक देना है? सभी लोग इसका आंसर करेंगे एक बार कि किस प्रकार के मूल्यांकन का मुख्य अभिप्राय विद्यार्थियों को फीडबैक देना है। पहला ऑप्शन है रचनात्मक मूल्यांकन, दूसरा है भावात्मक मूल्यांकन, तीसरा है निदानात्मक मूल्यांकन, चौथा है सारांशात्मक मूल्यांकन। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? सभी लोग आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर अठारह का। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्या हो जाएगा? निदानात्मक मूल्यांकन, ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखते हैं अगला क्वेश्चन, गणित में ड्रिल कार्य का मुख्य उद्देश्य है। तो एक बार बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर सत्रह का सभी लोग आंसर करेंगे। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गणना कौशल का विकास करना, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन, एक छात्र 320 कहने पर इसे इस प्रकार के रूप में लिखता है क्योंकि उसे पहला ऑप्शन है स्थानीय मान की समझ नहीं है, दूसरा है उसे जोड़ की समझ नहीं है, तीसरा है उसे घटाने की समझ नहीं है, चौथा है उसे गुणा की समझ नहीं है। तो बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, क्या हो जाएगा? उसे स्थानीय मान की समझ नहीं है। काफ़ी आसान क्वेश्चन था, उसे स्थानीय मान की समझ नहीं, इसीलिए वो 320 को इस प्रकार से लिख रहा है। तो चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, गणित के संदर्भ में ग्रामीण क्षेत्रों में विद्यालय में आने वाले बच्चों के लिए निम्न में से कौन सा कथन सही है? पहला ऑप्शन है उनके पास मौखिक गणितीय परंपराओं और ज्ञान की प्रचुरता है, दूसरा है उन्हें गणित का कोई ज्ञान नहीं है, तीसरा है उनकी गणित में संचरण निपुणता निकृष्ट है और उनकी गणित में संचरण निपुणता निकृष्ट है, चौथा है उन्हें विधिवत गणित सीखने की कोई आवश्यकता नहीं है क्योंकि वह उनके काम नहीं आएगा। तो सभी लोग बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा।
तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, क्या हो जाएगा? उनके पास मौखिक गणितीय परंपराओं और ज्ञान की प्रचुरता है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन विद्यार्थियों द्वारा गणित में की गई अशुद्धियों के समसामयिक निरीक्षण पर प्रकाश नहीं डालता है? तो सभी लोग इसका आंसर करिए एक बार। सभी लोग इसका आंसर करेंगे। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी, उन्हें अनदेखा कर देना चाहिए। क्या? उन्हें अनदेखा कर देना चाहिए। इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही है। पहला ऑप्शन था इसमें वे अधिगम का हिस्सा हैं, दूसरा था वे जानकारी प्राप्त करने का मूल्यवान स्रोत हैं, तीसरा ऑप्शन था वे अध्यापिका का उसकी कक्षाओं में आयोजन तैयार करने में मार्गदर्शन कर सकती है, और चौथा ऑप्शन था उन्हें अनदेखा कर देना चाहिए। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उन्हें अनदेखा कर देना चाहिए। आगे देखते हैं, निम्नलिखित कथन या फिर कथनों में से गणित के संदर्भ में कौन सा या फिर कौन से सही हैं आपको बताना है। पहला है गणित एक उपकरण है, दूसरा है गणित एक प्रकार की कला है, तीसरा है गणित एक भाषा है। तो आपको बताना है कि इन चार ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। सभी लोग आंसर करिए। तो गणित एक उपकरण है, ये भी सही है। गणित एक प्रकार की कला है, ये भी सही है। गणित एक भाषा है, ये भी सही है। यानी इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ए बी सी इसमें तीनों सही हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, गणितीय अधिगम के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला ऑप्शन है, लड़कियों पर गणित में अधिक ध्यान देने की आवश्यकता होती है क्योंकि वे उसमें कमज़ोर होती हैं। दूसरा है, गणित एक विशेष विषय है जो कि विशिष्ट कुछ लोगों के लिए ही है। तीसरा है, अनौपचारिक एल्गोरिथम औपचारिक गणित से निकृष्ट है। चौथा है, प्रत्येक व्यक्ति गणित सीख सकता है क्योंकि और उसमें सफल हो सकता है। तो बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, प्रत्येक व्यक्ति गणित सीख सकता है और उसमें सफल हो सकता है, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, अनुपात और समानुपात प्रत्यय को समझने के लिए आनुपातिक विवेचन की भूमिका का उजागर किया था। आपको बताना है कि अनुपात और समानुपात प्रत्यय को समझने के लिए आनुपातिक विवेचन की भूमिका का उजागर किसने किया था। तो सभी लोग इसका आंसर करेंगे। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखना आप लोग। स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका और एक बार आंसर कर दीजिए सबसे पहले तो। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्या हो जाएगा? जीन पियाजे ने किया था। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही है। तो एक बार सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि आपको आज की हमारी क्लास कैसी लगी। फिलहाल अभी के लिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Bye bye.